नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है पाँच मई, दिन शुक्रवार। आगे राजनीति से जुड़ी दिन भर की खबरों को विस्तार से जानने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। पार्टी ने Sharad Pawar के इस्तीफे को किया नामंजूर। जातिगत गणना पर लालू यादव ने बीजेपी पर साधा निशाना। mukesh sahini ने आरक्षण को लेकर कही ये बात। ओवैसी ने बीजेपी कांग्रेस पर निशाना साधते हुए सेकुलरिज्म पर उठाया सवाल। सम्राट चौधरी ने नीतीश सरकार पर लगाया आरोप। अब पार्टी ने Sharad Pawar के इस्तीफे को किया नामंजूर। एनसीपी पार्टी के अध्यक्ष पद से Sharad Pawar के इस्तीफा देने के बाद पार्टी का अगला अध्यक्ष कौन होगा, इसको लेकर चर्चा की जा रही थी। पार्टी के अध्यक्ष पद के लिए मुंबई में इसे लेकर एक अहम बैठक भी की गई थी। इस बैठक में Sharad Pawar के इस्तीफे को नामंजूर कर दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार पार्टी द्वारा Sharad Pawar से अध्यक्ष पद पर बने रहने का अनुरोध भी किया गया है। वहीं पार्टी के उपाध्यक्ष प्रफुल्ल पटेल का बयान भी सामने आया है, जहां उन्होंने कहा है कि देश के नेता Sharad Pawar जी ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दिया था, जिसे एक मत से नामंजूर किया जाता है और हम उनसे विनती करते हैं कि वे पद पर कायम रहे और अपनी जिम्मेदारी निभाएं। बीजेपी विधायक का पार्टी से हटकर बयान आया सामने। हाईकोर्ट द्वारा जातीय गणना पर रोक लगाए जाने को लेकर भाजपा लगातार नीतीश सरकार पर निशाना साध रही है, लेकिन अब इसी बीच एक बड़ी खबर सामने आई है, जहां भाजपा के एक विधायक ने ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू Nitish kumar के समर्थन में आ गए हैं। Nitish kumar का समर्थन करते हुए उन्होंने कहा है कि जातीय गणना सभी वर्गों के लिए लाभकारी है, चाहे दलित हो, पिछड़ा हो या फिर सवर्ण, इसलिए जातीय गणना होनी चाहिए। बता दें कि बीजेपी विधायक का यह बयान तब सामने आया जब बीजेपी के कई नेता राज्य सरकार पर जाति गणना को लेकर सवाल खड़े कर रहे थे। ऐसे में बीजेपी विधायक ने अपनी पार्टी से हटकर यह बयान दिया है और इसे सभी वर्ग के लोगों के लिए लाभकारी बताया है। चुनाव आयोग के कारण बताओ नोटिस का कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे के बेटे ने दिया जवाब। अभी हाल में ही पीएम मोदी को लेकर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के बेटे प्रियांक खड़गे द्वारा आपत्तिजनक बयान दिया गया था। बता दें कि पीएम मोदी को प्रियांक खड़गे ने अपने भाषण के दौरान नालायक बेटा कह दिया था। उनके इस बयान पर बीजेपी नेताओं की तरफ से शिकायत दर्ज करवाई गई थी। प्रियांक खड़गे के इस बयान को लेकर चुनाव आयोग ने उन्हें आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के लिए कारण बताओ नोटिस जारी किया था और उनके बयान को अपमानजनक और प्रथम दृष्टया आचार संहिता का उल्लंघन बताते हुए जवाब मांगा था। अब चुनाव आयोग के कारण बताओ नोटिस पर प्रियांक ने जवाब देते हुए कहा है कि वे एक चुनावी रैली में बंजारा समुदाय के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को खोखली बयानबाजी पर प्रतिक्रिया दे रहे थे। साथ ही ट्वीट करते हुए उन्होंने कहा कि मैं वंचितों की आवाज उठाने के लिए कोई भी बयान देने और किसी भी सजा को स्वीकार करने के लिए तैयार हूं। mukesh sahini ने आरक्षण को लेकर कही ये बात। वैशाली के देसरी में किसी धार्मिक कार्यक्रम में शामिल हुए mukesh sahini ने एक जनसभा को संबोधित किया। जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि सिर उठाकर जीना है तो अधिकार के प्रति संघर्ष कीजिए।
आज जरूरत है कि जितनी जिसकी संख्या हो उतनी ही उसे हिस्सेदारी मिले। आगे उन्होंने कहा कि भारत के संविधान में एससी, एसटी और ओबीसी को अधिकार दिया गया है, लेकिन आज तक लोगों को अधिकार का लाभ नहीं मिला है। कई राज्यों में निषाद समाज को आरक्षण मिलने की बात भी उन्होंने कही। साथ ही कहा कि बिहार में अब तक निषाद समाज को आरक्षण नहीं मिला। उन्होंने यह भी कहा कि आज आर्थिक रूप से कमजोर सामान्य जाति के लोगों को दस प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। वीआईपी अध्यक्ष ने यह भी बताया कि वे आरक्षण के विरोधी नहीं है, लेकिन जनसंख्या के अनुसार आरक्षण की व्यवस्था होनी चाहिए। नीतीश का संदेश लेकर महाराष्ट्र पहुंचे विधान परिषद के सभापति देवेश ठाकुर। विपक्षी पार्टियों की मीटिंग केंद्रीय नेतृत्व के खिलाफ आयोजित होने वाली है। इस इस मीटिंग को Nitish kumar द्वारा आयोजित किया जाएगा, जिसे लेकर अलग अलग विपक्षी पार्टी के नेताओं को निमंत्रण दिए जाने शुरू हो चुके हैं। अब इसी बीच यह खबर भी सामने आई है कि बिहार विधान परिषद के सभापति देवेश चंद्र ठाकुर एनसीपी के Sharad Pawar और शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे के पास Nitish kumar का संदेश लेकर सौहार्दपूर्ण मुलाकात के लिए पहुंचे हैं। मुलाकात के दौरान देवेश चंद्र ठाकुर ने उद्धव ठाकरे और अजित पवार को विपक्षी एकजुटता के लिए पटना में होने वाले बैठक में आने का निमंत्रण दिया है। हालांकि जदयू की तरफ से इस मुलाकात को केवल शिष्टाचार का मुलाकात बताया जा रहा है। जातिगत गणना पर लालू यादव ने बीजेपी पर साधा निशाना। पटना हाईकोर्ट की तरफ से जाति गणना पर फिलहाल रोक लगाए जाने पर सियासत गरमाई हुई है। बता दें कि इस मामले को लेकर तीन जुलाई को अगली सुनवाई की जाएगी। अब इस मामले को लेकर लालू यादव ने बीजेपी पर ट्वीट के जरिए निशाना साधा है। दरअसल लालू यादव ने कहा है कि जातिगत जनगणना बहुसंख्यक जनता की मांग है और यह होकर रहेगा। उन्होंने आगे कहा कि बीजेपी पार्टी बहुसंख्यक पिछड़े हिंदुओं की गणना से क्यों डरती है? जो जातीय गणना का विरोधी है वह समता, मानवता का विरोधी एवं ऊंच नीच, गरीबी, बेरोजगारी, पिछड़ेपन, सामाजिक और आर्थिक भेदभाव का समर्थक है। देश की जनता जातिगत जनगणना पर बीजेपी की कुटिल चाल और चालाकी को समझ चुकी है। बजरंग दल पर रोक लगाने की मांग करने वाले सवाल पर बचते दिखे सीएम नीतीश। बजरंग दल पर रोक लगाने की मांग को लेकर जब पत्रकारों ने मुख्यमंत्री Nitish kumar से सवाल किए तो वे इस सवाल से बचते नजर आए और उन्होंने कहा कि अभी हम सभी विपक्षी दलों को एकजुट करने की दिशा में काम कर रहे हैं। एक बार सभी एकजुट हो जाएंगे तो हम सब एक साथ बैठेंगे और एक साझा एजेंडे के साथ सामने आएंगे। तब तक मैं ऐसे किसी मामले पर बोलना नहीं चाहता। बता दें कि बिहार में बजरंग दल जैसी संस्था पर रोक लगाने की मांग नीतीश के ही जदयू पार्टी के सांसद कौशलेंद्र कुमार द्वारा की गई थी। इससे पहले भी कर्नाटक में कांग्रेस द्वारा बजरंग दल पर रोक लगाने की बात कही गई थी, लेकिन इससे रोक लगाने की मांग पर कांग्रेस भी पीछे हटती नजर आई। साथ ही सफाई देते हुए कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री वीरप्पा मोइली द्वारा कहा गया कि ऐसा कोई प्रस्ताव ही नहीं है। जदयू प्रवक्ता राजीव रंजन ने केंद्र सरकार की तालिबानियों से की तुलना। जदयू के राष्ट्रीय महासचिव और प्रवक्ता राजीव रंजन भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ धरने पर बैठे पहलवानों के समर्थन में नजर आए। दरअसल बीते ही दिनों वे पहलवानों के धरना स्थल जंतर मंतर पर पहुंचे। यहां पहुंचते ही उन्होंने कहा कि पदक विजेता बेटियों को पिटवाना भाजपा की तालिबानी मानसिकता का सबूत है। आगे उन्होंने कहा कि शोषण के खिलाफ धरने पर बैठी देश की बेटियों पर आधी रात में लाठी चलवाकर बीजेपी ने महिला विरोध की तमाम सीमाओं को लांघ दिया है। ऐसी चीजें दर्शाती हैं कि केंद्र सरकार अब तालिबान के रास्ते पर चलने वाली है।
ओवैसी ने बीजेपी कांग्रेस पर निशाना साधते हुए सेकुलरिज्म पर उठाए सवाल। कर्नाटक में विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक पार्टियों के प्रचार प्रसार का सिलसिला जारी है। इसी दौरान विपक्षी नेताओं द्वारा बजरंग दल पर रोक लगाने की मांग भी सामने आई थी। वहीं इसके उलट प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी एक जनसभा में बजरंग बली के जयकारा के नारे लगवा दिए। अब इसी बीच एआईएमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी का बयान सामने आया है। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर हमला बोलते हुए ओवैसी ने कहा है कि पीएम मोदी ने कर्नाटक के लोगों से कहा है कि वो वोट डालते वक्त जय बजरंगबली कहें, जबकि डीके शिवकुमार ने कहा कि अगर कांग्रेस सत्ता में आई तो वह कर्नाटक में और बजरंगबली के मंदिर बनवाएगी, लेकिन अगर मैं यहां खड़ा होकर आपसे कहूं कि वोट डालते वक्त अल्लाह अकबर कहिए तो मीडिया मेरी आलोचना करने लगेगा और केंद्र सरकार न जाने मेरे साथ क्या कुछ कर दे। साथ ही ओवैसी ने बीजेपी और कांग्रेस पर सवाल खड़ा करते हुए कहा कि यह किस तरह का सेकुलरिज्म है। भाजपा ने केजरीवाल के शीश महल के फोटो शेयर करते हुए कही ये बात। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के सरकारी बंगले के रिनोवेशन खर्च का विवाद बढ़ता ही जा रहा है। इस मामले को लेकर भाजपा नेता भी धरने पर बैठे हैं और दावा कर रहे हैं कि केजरीवाल ने अपने सरकारी आवास के रिनोवेशन पर 45 करोड़ रुपए खर्च किए हैं। साथ ही साथ दावे में यह भी कहा गया है कि बंगले में करोड़ रुपए के कालीन, पर्दे, मार्बल और टीवी लगाए गए हैं। अब इस मामले को लेकर ट्विटर पर भाजपा के तरफ से केजरीवाल के आवास के कुछ फोटो भी शेयर किए गए हैं, जहां कैप्शन में यह लिखा गया है, केजरीवाल के राजमहल की तस्वीर, खुद को आम आदमी बताने वाले ने गरीबों का पैसा भोग विलास में उड़ाया, ऐसो आराम के लिए बिना टेंडर 45 करोड़ में राजमहल बनवाया। बता दें कि दिल्ली विधानसभा में यह भी दावा किया गया था कि सरकारी आवास के सौंदर्यीकरण के मामले में अरविंद केजरीवाल को जेल जाना होगा। साथ ही साथ यह भी कहा गया था कि जब तक केजरीवाल तिहाड़ जेल नहीं पहुंच जाते तब तक भाजपा के कार्यकर्ता चैन से नहीं बैठेंगे। सम्राट चौधरी ने नीतीश सरकार पर लगाए आरोप। बीते ही दिनों पटना हाईकोर्ट ने बिहार सरकार द्वारा करवाए जा रहे जातिगत गणना पर रोक दिया है। अब हाईकोर्ट के इस फैसले पर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी ने Nitish kumar पर हमला बोला है। दरअसल उन्होंने कहा है कि Nitish kumar ने जानबूझकर ये नाटक करवा रहे हैं। हाईकोर्ट ने नीतीश सरकार ने सही से पक्ष नहीं रखा, इसी वजह से हाईकोर्ट के तरफ से रोक लगा दी गई। अपनी बातों को आगे बढ़ाते हुए सम्राट चौधरी ने यह भी कहा कि Nitish kumar को असंवैधानिक कार्य करने की आदत है। साथ ही साथ हाईकोर्ट के इस आदेश का जिम्मेवार सम्राट चौधरी ने Nitish kumar को ही बताया और कहा कि वे नहीं चाहते कि बिहार में जातिगत गणना हो। Nitish kumar की सरकार पूरी तरह से फेल है। इन बातों को कहने के बाद सम्राट चौधरी ने नीतीश सरकार से इस्तीफे की भी मांग की। भाषा विकास के पक्षधर को लेकर जयराम रमेश ने अमित शाह पर उठाए सवाल। एक अंग्रेजी अखबार के साक्षात्कार के दौरान अमित शाह द्वारा कहा गया था कि भारतीय जनता पार्टी सभी भाषाओं के विकास की पक्षधर है और यह आरोप राजनीति से प्रेरित है कि उनकी पार्टी क्षेत्रीय भाषाओं की कीमत पर हिंदी का प्रचार प्रसार करती है। अमित शाह के इस बयान पर अब कांग्रेस पार्टी के महासचिव जयराम रमेश की प्रतिक्रिया ट्वीट द्वारा सामने आई है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा है कि गृह मंत्री ने एक साक्षात्कार में यह दावा किया था कि भाजपा सभी भाषाओं के विकास की पक्षधर है। इसी पर सवाल खड़े करते हुए उन्होंने पूछा कि क्या यही वजह है कि मोदी सरकार ने संस्कृत के प्रचार प्रसार पर 640 करोड़ खर्च किए हैं और कन्नड़ के प्रचार प्रसार पर सिर्फ 3 करोड़ रुपए की राशि खर्च की।
बजरंग दल पर रोक लगाने की मांग को लेकर केंद्रीय मंत्री ने नीतीश सरकार को दी चुनौती। बजरंग दल जैसे संगठनों पर रोक लगाने की मांग जदयू के सांसद कौशलेंद्र कुमार द्वारा किए जाने के बाद सियासी तापमान चढ़ता ही जा रहा है। उनके इस बयान को लेकर अब केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का बयान सामने आया है। दरअसल उन्होंने बिहार सरकार को चुनौती देते हुए कहा कि जब तक सनातन का बच्चा जीवित रहेगा बजरंग दल पर कोई रोक नहीं लगा सकेगा। साथ ही साथ उन्होंने यह भी कहा कि बजरंग दल पर बैन होगा तो सभी मस्जिदों को भी बंद करना पड़ेगा। वहीं धीरेन्द्र शास्त्री की बात करते हुए उन्होंने बिहार सरकार को इस बात की चुनौती भी दी कि बाबा बागेश्वर को रोक कर देख ले। साथ ही साथ नीतीश सरकार पर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि टोपी पहनकर इफ्तार खाकर वोट लेने के लालच में भारत की सभ्यता और संस्कृति को खत्म करने की साजिश नीतीश सरकार कर रही है। ममता बनर्जी ने भाजपा पर लगाए यह आरोप। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने भाजपा को एक बार फिर से आड़े हाथों लेते हुए कहा है कि भाजपा केंद्रीय एजेंसियों के भरोसे चुनाव जीतने के सपने देख रही है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। सीबीआई और ईडी जैसे केंद्रीय एजेंसियां भगवा पार्टी को अगले साल होने वाले आम चुनाव में वोट हासिल करने में मदद नहीं करेगी। बता दें कि ममता बनर्जी मुर्शिदाबाद जिले में एक सरकारी कार्यक्रम को संबोधित कर रही थी, जहां उन्होंने इन बातों को कहा। इसके साथ ही उन्होंने विपक्षी दलों से एकजुट होकर 2024 के लोकसभा चुनाव में भाजपा के विरुद्ध लड़ने का आह्वान भी किया है और कहा है कि भाजपा अपने हितों के लिए हिंदू धर्म को बदनाम करती है। यौन शोषण मामले में पहलवानों को लेकर अनुराग ठाकुर ने कही ये बात। यौन शोषण मामले को लेकर बृजभूषण सिंह के खिलाफ दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना दे रहे पहलवानों को लेकर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर का एक बयान सामने आया है। अपने इस बयान में अनुराग ठाकुर की तरफ से कहा गया है कि मेरा उन सभी खिलाड़ियों से अनुरोध है जो वहां आंदोलन कर रहे हैं कि उनकी जो भी मांगे हैं उन्हें पूरा कर दिया गया है। अदालत ने भी अपने निर्देश दिए हैं, उन्हें निष्पक्ष जाँच पूरी करने देनी चाहिए। अपनी बातों को आगे बढ़ाते हुए उन्होंने यह भी कहा कि दिल्ली पुलिस दूध का दूध और पानी का पानी करेगी और कानून के मुताबिक कड़ी कार्रवाई की जाएगी। फिलहाल आज के राजनीतिक से जुड़ी खबरों में इतना ही। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन व्यूवर्स द्वारा हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नंद कुमार सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन, अनवर करीम खान, अभिषेक राज, असरफी मंडल, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, हिमांशु, सूरज कुमार सिंह, मोहम्मद इम्तियाज, पवन सिंह, अली रेहान, रंजीत कुमार ठाकुर। चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आजकल राजनीतिक पार्टियों में धर्म के नाम पर राजनीति देखने को मिल रही, इस पर आपके क्या विचार हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।